Hi friends, welcome back to my channel. तो हमारी डब्बा मैडम आ गई हैं अपना व्लॉग लेकर। तो अब वो व्लॉग लेकर आई हैं और हम उसका रिव्यू ना करें ऐसा कैसे हो सकता है। हमें लोग चाहे कितना भी आकर सुनाएं, हम तो भाई व्लॉग का रिव्यू देंगे ही देंगे। तो उन्होंने व्लॉग शुरू किया और शुरुआत में ही खाने ठूसने की बात कर दी है। तो व्लॉग की ओपनिंग लेते हुए बताती हैं कि ये ऑफिशियली हैदराबाद का हमारा असली वाला व्लॉग है, यानी कि वो वहाँ से मुंबई से लेके हैदराबाद तक का आने का व्लॉग था। और अब हमारा यहाँ हो गया है फर्स्ट डे। तो चलो व्लॉग की शुरुआत करते हैं और कहते हैं कि चलो अब हम जब दिखाएंगे अपने हिसाब से, जो हैदराबाद नहीं आए उनको हम अपने नज़रिए से दिखाएंगे। वाह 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 वाह, देखा हमने आपका नज़रिया, जहाँ जहाँ गई हूँ उस जगह की हिस्टोरिकल स्टोरी कुछ नहीं बताई। ये बात हमारे एक subscriber ने हमें हाईलाइट करके बताई कि ये वहाँ आई लेकिन वहाँ के चार मीनार और भी कई सारी ऐसी जगह थी जिनकी हिस्टोरिकल स्टोरी है वो इन्होंने बिल्कुल भी नहीं बताई। तो फिर क्या फ़ायदा हुआ ऐसे इस तरह से किसी भी चीज़ को स्क्रॉल करने का। ऐसे ही तो ये कश्मीर गई थी, तीन चार लोगों को साथ में लेकर गई थी, जो खूबसूरती दिखानी चाहिए थी कश्मीर की वो नहीं दिखाई। अगर आपको कश्मीर की खूबसूरती ही देखनी है तो आप जो है ज्योतिका दिलेक के व्लॉग में देखिए कितने अच्छे तरीके से उन्होंने कश्मीर की खूबसूरती को दिखाया है, कैप्चर किया है। ये सिर्फ खाने की खूबसूरती दिखाती हैं, खाना खाना खाना। और फिर पहुंच जाते हैं किसी शॉप पर और बताती हैं कि जैसे ही मैंने गूगल पे डाला हैदराबाद तो इतने सारी शॉप का है, अब मुझे पता चला कि यहाँ पे इतनी अच्छी खुशबू आ रही है बेकरी की, केक की। खाने की खुशबू से ही तो खाने की इच्छा जागती है और उसको आप खाते हो। हैदराबाद के नाम से याद आया, हैदराबाद वासियों आपने एक चीज़ नोट की, आपके शहर का नाम की स्पेलिंग तक इन्होंने video में भी गलत डाली है, टाइटल में भी गलत डाली है। मतलब जिस शहर में गए हो और कह रहे हो कि इस शहर से मुझे इतना ज़्यादा प्यार मिला, इस शहर में मैंने पहली मीटअप रखी और उस शहर का नाम की स्पेलिंग ही गलत लिख रखी है। ठीक है, आप टाइटल का बदल सकते हो, लेकिन आप व्लॉग के अंदर टाइटल में जो आपने लिख रखा है उसको कैसे चेंज करोगे, वहाँ पर भी आपने स्पेलिंग मिस्टेक कर रखी है। और वहाँ पहुँच कर कहते हैं कि फ़नी कह रहे हैं मुझे तो चिकन 65 खाना है। चिकन 65 वाकई बहुत ही ज़्यादा लजीज और टेस्टी रेसिपी है जो कि इंडिया में, दिल्ली में भी बहुत ज़्यादा फेमस है वो। और चिकन 65 के बाद फिर हैदराबादी दम बिरयानी, उसके पीछे कैसे पड़ जाएंगे, उसके बिना तो ये सांस भी नहीं ले सकती हो। फिर खाना पीना खा के फिर कहते हैं फिर हम यहाँ की पियेंगे जाफ़रानी चाय, जो कि यहाँ की बहुत ज़्यादा मशहूर है। और जाफ़रानी चाय पीते टाइम आपने देखा है, कहती हैं कि मुझे कश्मीर की याद आ गई फ्रेंड्स। तभी आप अपने जो है गालों को इतना लाल करके टिंट लगा के आई थी कश्मीर जैसा दिखने के लिए। वाह, आजकल आपने नोटिस करा होगा कि टिंट कुछ ज़्यादा ही लगा रही हैं गाल पे, क्योंकि एक्चुअल में इतने पिंक गाल नहीं है इनके, लेकिन इतना ज़्यादा हाइलाइटर और इतना ज़्यादा टिंट लगा रही हैं ज़रूरत से ज़्यादा, या तो इस वजह से कि हम जैसे लोग टोक रहे हैं या फिर ये जानबूझ के कर रही हैं। फिर आ जाती हैं होटल में, और होटल में आए और होटल में 5 स्टार होटल में रुके और होम टूर ना दें, और फाइनली फिर एक एक चीज़ कर करके फिर होटल का रूम टूर देते हैं। और आपने एक चीज़ नोटिस की, जब ये पिछले व्लॉग में रूम में एंटर हुए थे तो दोनों बेड सेपरेट सेपरेट थे, या तो इन्होंने रूम का नंबर चेंज किया है या फिर इन्होंने वो बेड एक साथ लगवाए गए हैं। तो जब बुकिंग करते हैं तो पहले ही बता दिया होता है, तो उनको पहले से पता है कि कपल आ रहा है, तो कपल के हिसाब से एक सिंगल बेड होता है। लेकिन उन्होंने कैसे दो बेड दिए थे मुझे ये समझ में नहीं आया, या उनकी अंडरस्टैंडिंग में कमी थी या इन्होंने उसको सही से समझाया नहीं था कि कौन कौन आ रहे हैं। रूम का टूर देने से पहले कम से कम बिखरे हुए अपने सामान को तो संभाला होता है, या तुम्हें फैलाने की आदत है, फिर चाहे अपना मोदाहा का बेडरूम हो चाहे अपने घर का हो, हर जगह कपड़े कपड़े फैले रहते हैं। और आपने फाइव स्टार होटल पर भी बट्टा लगा दिया और वहाँ पर भी कपड़े फैला के दिखा दिया। अगर रूम टूर देना था तो पहले उन्हें समेट लिया होता जो आपने फैलाया हुआ था। और फाइनली फिर रूम टूर देते हैं और बेड पे ऐसे गिरते हैं फ़नी भाई जैसे बॉम्ब गिरा दिया हो, इतने गंदे इफेक्ट लगाती हैं, पता नहीं इसीलिए शायद इतने इतने घंटे पूरी पूरी रात निकल जाती है इनको एडिटिंग में। यही सब करने के लिए तो एडिटिंग में इतना टाइम लगता है इनको। हो जाती है नेक्स्ट मॉर्निंग और देखो पहली बार नहा कर दिखाया है और ये दिखाया है कि देखो टावल मिला है तो मैंने बालों में लपेट लिया, घर में तो मैं टावल गीले बाँध ही बाँध लेती हूँ। वाह, ये, ये क्या बताने की बात होती है कि मैं घर पे टावल नहीं लपेटती, गीले बाल ही लपेट लेती हूँ। क्या बताना चाह रही हैं कि घर पे टावल नहीं है, ये, ये भी कंटेंट का ही एक पार्ट है। क्योंकि मैडम नहाने के लिए जाती है तो मोर्चा संभाल लेते हैं फ़नी भाई और उनको video दे जाती हैं अपलोडिंग के लिए। तो सिर्फ वो दिखाकर स्क्रीन पे दिखाकर कहते हैं video अपलोड हो रही है क्योंकि हमें बाहर जाना है और हम video अपलोड किए भी बिना बाहर नहीं जा सकते। ये तो बिल्कुल सही है क्योंकि आप तो यहाँ कंटेंट क्रिएट करने के लिए आए हो। अभी इतना आए हो और इतना घूमना फिरना पैसा खर्च करना है तो भैया कंटेंट तो निकालना ही पड़ेगा ना। तो उसके लिए व्लॉग अपलोड करेंगे तो ही तो और पैसा आएगा ना फ्रेंड्स। और फिर सूट दिखाती हैं कोई और सा और पहन कर आ जाती हैं कोई और सा, कहती है मीटिंग इसी होटल में है। फाइनली वो लोग आते हैं जिनसे मिलने के लिए या जिनसे कोलैब करने के लिए ये फाइनली यहाँ हैदराबाद आई हैं। तो वो लेडी आती हैं, वो वहाँ पे नाश्ता पानी जो भी कुछ है वो बुक करती हैं ऑर्डर और वहाँ पे खाती हैं। और फिर पता नहीं क्या अजीब सी कॉफ़ी जो है किसी तरह की उसको ऑर्डर कर तो लेती है अंग्रेजी नाम देखकर, क्योंकि मैडम को समझ तो है नहीं ज़्यादा कोई चीज़ की किसी की। अरे जिस चीज़ का पता ना हो उसको ऑर्डर करने से क्या फ़ायदा, वो भी किसी और सिटी में हर चीज़ का अलग एक टेस्ट होता है, अलग एक नाम होता है, अलग एक तरीका होता है। तो ज़रूरी है कि जिस चीज़ के बारे में आपको पता ना हो वो ऑर्डर करके मंगा लो और पैसे वेस्ट करो और फिर उसको पियो भी नहीं। क्या तो वो लेडीज़ सोच रही होंगी आपके बारे में, अच्छे तरीके से उस, उनको स्टैंडर्ड समझ में आ गया होगा आपका, क्योंकि आपने वही चीप हरकतें की जो कि एज यूजुअल हमेशा आप करती रहती हो। इससे पहले भी आपने कई बार ऐसे किया है कि कोई भी चीज़ का नाम देखकर आपने मंगा लिया लेकिन आपने फिर उसको वेस्ट किया, फेंका। और फिर वो जो मैडम थी जिनका कोलैब के लिए यहाँ पर आई थी, वो इनको ले जाती हैं लंच कराने के लिए किसी अच्छी जगह पर, और वहाँ पर भी वही बिरयानी और ये सब खा पी के, मतलब अभी तो आपने चाय बिस्किट और ये सारी चीज़ें खाई थी, आपके पेट में इतनी जगह रहती कहाँ से है कि आप एक के बाद एक के बाद एक के बाद हर एक दो डेढ़ घंटे में आप कुछ ना कुछ पेट में डाल लेती हैं। और फिर कहती है मुझे पीसीओडी है, पीसीओएस है। अरे भाई ये थायराइड और पीसीओएस का नहीं है प्रॉब्लम, ये तुम्हारे खाने से प्रॉब्लम है। जो तुम खाती हो ना बेवजह में बे टाइम का, ये उसका नतीजा है जो ये आज इस तरह से हो गए। मैं कोई बॉडी शेमिंग नहीं कर रही, लेकिन जो दिख रहा है उसी के बेसिस पे बोल रही हूँ, क्योंकि तुम फिर रोती भी रहती हो ना कि मेरे को ऐसे हो गया, मेरे को कपड़े नहीं आ रहे, मुझे ये हो गया, मुझे वो हो गया।
और फिर उसके बाद खाना खा लिया है तो फिर चाय भी ज़रूरी है। अब चाय के बिना तो ये मुझे लगता है सांस भी नहीं लेती होंगी। और उसके बाद खाना खाने के बाद चली जाती हैं चाय पीने के लिए। और वो लेडी इनको हर जगह वो फेमस जगह पर लेकर जाती है और उन्होंने अपनी मेहमान नवाजी में कोई भी कसर नहीं की है। वो भी हम बताएंगे कि उन्होंने अपनी तरफ से कितनी कोशिश की है और इन्होंने कितने एफर्ट किए वो भी हम आपको बताएंगे। तो video को लास्ट तक सुनिएगा। बिस्किट पे तो ऐसी नज़र लगी है कि जहाँ जा रही हैं चाय के साथ वो सेम बिस्किट खा रही हैं, चाहे फिर वो किसी का ऑफिस हो, चाहे फिर किसी का होटल हो, चाहे फिर कहीं चाय पीने के लिए होटल में गए हो, हर जगह वो बिस्किट खाती हुई नज़र आ रही हैं। तभी तो फ़नी भाई भी कहते हुए नजर आए किसी की तो नीयत लग गई है भाई, यहाँ से सारे ले जाना भर भर के। हाँ नो डाउट ये ले जाएंगी डेफिनेटली। उसके बाद कहते हैं मुझे नर्वसनेस हो रही है, मुझे घबराहट हो रही है, घबराहट हो रही है फ्रेंड्स। क्यों? क्योंकि मैंने स्टोरी तो लगा दी है, लेकिन मुझे ये डर लग रहा है कि मैंने स्टोरी लगा दी लेकिन कोई नहीं आया तो शनि छू कर देखो मेरे गाल गर्म हो गए। तो वो छू कर देख कर कहते हैं हाँ तो इतनी सब करने की काहे ज़रूरत थी, ये नहीं मत करती, मत मीटअप रखती। वो भी बिल्कुल अपनी जगह सही कह रहे हैं। अगर तुम्हें इतना ही ज़्यादा डर था और अभी तुम इसमें तुम में इतना कॉन्फिडेंस नहीं था तो मत रखते ये मीटअप। और वो भी तुमने फर्स्ट मीटअप अपनी ज़िंदगी का रखा और वो भी किसी दूसरे शहर में जाकर। वाह, वो तुमने नहीं अरेंज करा, वो भी उन मैडम ने ही अरेंज कर कर दिया था। और उसके बाद जो है ना फ़नी भाई के वो कज़न आ जाते हैं और वो कहते हैं यहाँ के नाइट आउट जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, तो चलो। वहाँ से उतर कर नीचे आती हैं तो देखती हैं दो छोटे स्टैचू होते हैं जिनके हाथ में बुक होती है। कहती है हाँ हाँ तुम पढ़ो पढ़ो और तुम्हारा कल एग्ज़ाम है ना। वाह, एग्ज़ाम तो तुम्हारा भी है कि तुम भी तो नर्वस हो रही हो ना, कल तुम्हारा मीटअप था, देखेंगे तुम्हारे मीटअप वाली video में भी तुम क्या दिखाओगी, कितनी पॉजिटिविटी दिखाओगी। हालांकि वो इतनी वायरल हो चुकी हैं, इतने लोगों ने उस पर video बना दिया, अब तुम क्या ही दिखाओगी फ्रेंड्स। और निकल पड़ती हैं नाइट आउट के लिए। और देखा आपने इतना दुनिया भर का टिंट लगा के चलती हैं और फ्लैश लाइट से वो कितने ज़्यादा गाल लाल दिखाई दे रहे थे। और फिर कहती हैं मैं ग-, मैं ना बहुत ज़्यादा घबरा रही हूँ और मुझे लग रहा है मेरी बेइज्जती ना हो जाए, मैंने स्टोरी तो लगा दी, अगर कोई नहीं आया तो। बार बार इस चीज़ को कहती है अगर तुम्हारे अंदर ही कॉन्फिडेंस नहीं था तो तुम्हें ये सब करने की, रायता फैलाने की ज़रूरत ही क्या थी। और उसके बाद चार मीनार जाती हैं, एक जगह और जाती हैं, जगह के नाम भी ढंग से ना ही प्रोनाउंस करने इनको आते हैं। प्रोनाउंस के चक्कर में ही तो वो चल रहा था ना, जहाँ अभी कहीं किसी का मुंबई में जब ये गई थी किसी का ओपनिंग के उसमें शॉप की ओपनिंग में, और उनका नाम ही गलत ले लिया था और उसके पीछे कितनी कंट्रोवर्सी हुई थी कि वहाँ से उनके जो गूगल था, गूगल पे जो उनको रिव्यूज़ दिए जाते हैं या रेटिंग दी जाती है, वहाँ लोगों ने भर भर के कमेंट्स किए और फिर वहाँ से वो डिलीट हो रहे हैं। अगर आप एक इन्फ्लुएंसर हैं, आप एक किसी को कोई चीज़ दिखा रही हैं या फिर किसी का प्रमोशन कर रहे हैं, तो आपको वो कम से कम उसको प्रोनाउंस करना सही से आना चाहिए, उस नाम को सही लेना आना चाहिए। नाम के चक्कर में तो आपने हैदराबाद तो गए, हैदराबाद से प्यार भी बटोरा, वहाँ से गिफ्ट भी बटोरे, लेकिन वहाँ का नाम वो अभी तक भी आपके चैनल पे गलत ही पड़ा हुआ है। एटलीस्ट स्पेलिंग तो सही लिख लेते। और उसके बाद आप सब फनी भाई ने अपने गांव के जो दोस्त हैं उनको मौज मस्ती करा दी, जो मुंबई आ सकते थे, उनको मुंबई बुला के मस्ती करा दी थी। तो अब बारी आ गई है जो हैदराबाद में कज़न रहते हैं, तो चलो भाई उनको भी बुला लिया जाए और उनके साथ भी खूब अच्छी तरीके से घूम फिर के अच्छी तरीके से खाया पिया जाए, क्योंकि वो वहीं रहते हैं तो वो बहुत ही अच्छी तरीके से वहाँ के बारे में उनको जानकारी भी है और अच्छे हाई क्लास होटल जो हैं उनके बारे में भी जानकारी है। तो वहाँ बैठ के खाना पीना खाया जाता है और एक ही दिन में जितनी जगह भी गई हैं इन्होंने बिरयानी खाई है, इनके पेट में इतनी जगह रहती कैसे है कि ये इतना सब खा लेती है। जहाँ भी गई हैं बिस्किट खाए हैं, चाय पी है, जहाँ भी गए हैं खाना खाए हैं, सुबह नाश्ता करके निकले, फिर जो मैडम आई थी मीटिंग के लिए फिर उनके साथ खाना खाया, फिर दोपहर को खाना खाया बिरयानी और वो जो अपने कज़न के साथ, फिर शाम को डिनर किया, फिर शाम को डिनर में बिरयानी और ये सब खाई। भाई इतना सब ये कैसे खा लेती हैं, कैसे मैनेज कर लेती हैं। फिर आ जाती हैं घर और फिर घर आकर कहती हैं कि मुझे ना बार बार घबराहट हो रही है, मेरे पास तो अच्छे कपड़े भी नहीं है वहाँ पे पहनने के लिए। तो फ़नी भाई कहते हैं कपड़ों से नहीं, लोगों की अच्छी बातों से अच्छे अखलाक अच्छे होने चाहिए। वाह रियली, तुम ही लोग हो ना जो आने से पहले दुनिया भर की शॉपिंग करके आए। मैडम दो दो जोड़ी जूतियाँ खरीद के लेकर आई हैं, आपको जूते खरीदवाए, आपको कपड़े खरीदवाए, जो कपड़े आप पहन के घूम रहे हो वो आने से जस्ट पहले ही शॉपिंग की है। तो कपड़े अगर मैटर नहीं करते, ऐसी बात तो नहीं है कि आप लोगों के पास कपड़े नहीं होंगे। नई शॉपिंग करके आए हो हैंड टू हैंड, और तब आप जो दूसरों को ये सीख दे रहे हो कि कपड़े कोई मैटर नहीं करता, कपड़े जैसे भी हो उनसे काम चला लो, अच्छे अखलाक होने चाहिए। वाह, अच्छी नहीं लगती ऐसी बातें आपके लोगों के मुँह से। और फिर फाइनली आ जाता है वो अगला दिन, जिस दिन के लिए या जिस काम के लिए या जिस पर्पज़ से ये यहाँ हैदराबाद आई हैं। कहती हैं जब से हम यहाँ पे आए ना, अपनी गाड़ी से कैब से ही घूम रहे थे, तो जीवी के मॉल हम जाएंगे और ये जाती हैं ऑटो रिक्शा से। ऑटो रिक्शे वाले ने इनसे हंड्रेड रुपीज़ चार्ज किए। एक नंबर की झूठी है, कहती है यहाँ का जो मिनिमम किराया है ना वो हंड्रेड रुपीज़ है, नहीं है वहाँ का। हमारी एक subscriber ने हमें बताया कि hundred rupees is too high, वो इतना किराया नहीं है, वह ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ लोकल किराया है। और जो अपने होटल से जिस मॉल में गई है वहाँ पर लोकल किराया ही लगता है। जैसे ये बेवकूफ़ी हरकतें करती हैं तो वो ऑटो रिक्शे वाले ने इनको बेवकूफ़ बनाया और इनसे इतना किराया चार्ज कर लिया। और फिर वहाँ पे जाती हैं उनकी शॉप पर जो मैडम हैं जो ब्राइडल ड्रेसेस वगैरह बनाते हैं, जिन्होंने इतनी अच्छे तरीके से इनकी मेहमान नवाजी की, जितने अच्छे तरीके से इनका मीटअप अरेंज करवाया और सारी चीज़ें की, जो फेमस जगह है वो वहाँ उनको लेकर गई, ज्वेलरी दिलाई एक जगह जहाँ ज्वेलरी की शॉप है वहाँ से ज्वेलरी भी दिलाई है। क्यों? क्योंकि इनकी एनिवर्सरी आ रही है और जो ड्रेस है वो भी इनको इनकी तरफ से ही स्पॉन्सर होने वाली है। तो फाइनली ये पहुँच गई हैं उस जगह पर और वहाँ पे उनके प्रमोशन करने के लिए। और वहाँ होता है इनका बुके से welcome. और एक लड़की शायद उनकी ही एम्प्लॉय होगी, वो इस तरह से आके इनका हाथ चूमती है जैसे हमारे यहाँ पे एक आलिमा होती है ना, सिर्फ ये हाथ चूमने का हक तो सिर्फ उनको ही होता है जो पाक साफ रहती हैं, आलिमा होती हैं, अच्छी अच्छी हमारी बातें बताती हैं, अल्लाह नबी रसूल की बातें बताती हैं और हमें हिदायत देती हैं। ये हक सिर्फ उनका ही होता है जिनके लिए हम हाथ चूमते हैं, जैसे कि आजकल सना खान हो गई हैं। तो वो प्रमोशन भी ढंग से नहीं हुआ जिस तरह से करना चाहिए था। जिस लेडी ने इतना सब कुछ किया और उनके लिए उन्होंने कितना कुछ <laughs> दिया है वो आप देख ही सकते हैं कि कितना दिया। और वहाँ जो ड्रेस पहनकर देखी थी डेफिनेटली उस ड्रेस को ये बिल्कुल भी नहीं पहनेंगी, हंड्रेड परसेंट नहीं पहनेंगी, लेकिन वो सिर्फ दिखावा था और वो दिखाने के लिए है और वो पुरानी बातें याद दिलाने के लिए है लोगों को। जब ये अपनी शादी में बैंगन लग रही थी और सेम कलर की इन्होंने जानबूझकर ट्राई करके जब वो शीशे में दिखा रही थी, ये सब जानबूझ के की गई हरकत है और वो ड्रेस हंड्रेड परसेंट ये बिल्कुल नहीं पहनने वाली है। हो सकता है इसका दूसरा कलर कॉम्बिनेशन पहने, बट ये कलर ये बिल्कुल नहीं पहनने वाली। और अगर इन्होंने फिर से पहना तो भाई ये तो बहुत ही ज़्यादा मतलब फिर से इनको बैंगन बनने का शौक़ है, तो हम तो यही कहेंगे कि इनको बैंगन बनने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। लोगों की बातें अच्छी होनी चाहिए, उनके अखलाक अच्छे होने चाहिए। हमने देख ली, आपकी बातें भी देख ली और आपकी अखलाक भी देख ली। जिस लेडी ने आपके लिए इतना कुछ किया, इतना सब कुछ अरेंज कराया, जिसकी शॉप पर, जिसके वहाँ पे शोरूम पर जाकर आप उनकी जो डिज़ाइन है, जिस तरह के उन्होंने डिज़ाइन किए हैं वो उसी तरह के डिज़ाइन तो आपको देंगे ना। ऐसा तो नहीं ना कि आपके लिए वो अपने डिज़ाइन बदल लेंगे तो फिर डिज़ाइनर होने का फ़ायदा क्या। तो आप उनको ये कहते हैं नहीं ये ड्रेस अच्छी नहीं है, ये ड्रेस अच्छी नहीं है, मतलब जो ड्रेस दिखा रहे हैं फ़नी भाई उस ड्रेस को, हर ड्रेस को मना कर रहे हैं। वही वो भी ताना मारते हुए उनकी बीवी उनको नजर आई, तुम्हें कितने भी अच्छे कपड़े दिला दो तुम हर चीज़ के लिए ऐसे ही मना कर देते हो। तो वहाँ नज़र आई है वो कहती हुई इतने अच्छे कपड़े पहनने को मिल रहे हैं फिर भी कितना भाव खा रहे हो, एग्जैक्टली वर्ड के भाव खा रहे हो, यानी कि वो एक तरीके का ताना था। और कपड़े ट्राई करते करते हमारी मैडम फिर से थक गई, एक बार फिर से चाय मंगाई गई और वो जो बिस्किट है वो फिर से खाए गए। हमारी चालू अप्पी का व्लॉग हो और वो कोई बचकानी हरकतें ना करे तो कंटेंट कहाँ से मिलेगा फ्रेंड्स। तो वहाँ घूम फिर कर देखती हैं तो वहाँ पे जो वो एंटीक पीस में रखे हुए टेलीफोन था एक पुराने ज़माने का, जो एक एंटीक पीस था, उसको घुमा के उंगली से डायल करके कहती हैं मैं कॉल लगा रही हूँ, किसी पुराने निज़ाम को ना लग जाए। हाँ भाई, पुराने निज़ाम तो तुम्हारे लिए फ्री बैठे हैं ना, जो तुम कॉल करोगे और वो तुम्हारे लिए जवाब देंगे। वाओ। हमारी चालू मैडम जो है ना, ये बहुत ही जानबूझकर ये बेवकूफ़ी वाली हरकतें करती हैं, अपने आप को टीनेजर से भी छोटी दिखाने की कोशिश करती हैं। अरे अब तो मैच्योर हो जाओ, पेरेंट्स बनने की ट्राई करते रहती हो और बच्चा संभालने की तुम्हें अकल है नहीं, अभी तो तुम खुद ढंग से बड़े हो नहीं हुई हो, पहले खुद ग्रो हो जाओ उसके बाद बेबी की प्लानिंग करना। तो ये था हमारी मैडम का बचकाना सा एक व्लॉग और हमारा रिव्यू। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ एक और अच्छी सी video के साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।